हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Vivek Singh Classes में। क्लास ट्वेल्व के मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग पढ़ रहे हैं Electric Potential, और आपने ये जरूर पढ़ लिया होगा, समझ भी लिया होगा कि Electric Potential किसी पॉइंट चार्ज के कारण किसी आर डिस्टेंस पर कितना डेवलप होता है और उससे हम लोग किस फार्मूले से रिप्रेजेंट करते हैं। अगर आपको फार्मूला याद आ रहा हो तो फार्मूला कुछ इस तरह से था, V equal to one by four pi epsilon naught Q by R. ये एप्सिलॉन जीरो है, एप्सिलॉन नॉट है, आप इससे परिचित हो गए। ये फार्मूला हम लोग पढ़ चुके हैं। अच्छा, इस फार्मूले से आपको ये भी पता लग रहा है कि जो Electric Potential है वो डिस्टेंस के रिस्पेक्ट में वेरी करता है, चेंज होता है। जैसे जैसे आप डिस्टेंस चेंज करोगे वैसे वैसे Electric Potential की वैल्यू भी चेंज होगी। और कैसे चेंज होती है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल चेंज होती है। यानी कि अगर आप डिस्टेंस बढ़ाते चले जाते हो तो Electric Potential की वैल्यू घटती चली जाती है, डिक्रीज होती है। मान लो आपके पास एक पॉइंट चार्ज है प्लस क्यू, इस पॉइंट चार्ज से कुछ डिस्टेंस पर ए बी सी तीन पॉइंट हैं। आप देख ही रहे होंगे कि जो सी पॉइंट है उसका डिस्टेंस सोर्स चार्ज से ज्यादा है, ए पॉइंट का डिस्टेंस सबसे कम है। तो इस कॉन्सेप्ट से, इस फार्मूले से हमको क्या कंक्लूजन मिलेगा कि ए पॉइंट पर जो Electric Potential होगा उसकी वैल्यू सबसे ज्यादा होगी किसके कंपैरिजन में, बी और सी के कंपैरिजन में, क्योंकि सी का डिस्टेंस सोर्स चार्ज से सबसे ज्यादा है और ए का डिस्टेंस सोर्स चार्ज से सबसे कम है। जिसका डिस्टेंस कम होगा जिस पॉइंट का, उस पॉइंट पर Electric Potential की वैल्यू ज्यादा आएगी और जिसका डिस्टेंस ज्यादा होगा उस पर Electric Potential की वैल्यू कम आएगी। मतलब यह है बच्चों कि जैसे जैसे आप डिस्टेंस में वेरिएशन लाते हो, डिस्टेंस में परिवर्तन करते हो, डिस्टेंस में चेंजेस लाते हो, Electric Potential की वैल्यू भी वेरी करती है, Electric Potential की वैल्यू भी चेंज होती जाती है। यानी कि जो पोटेंशियल है वो चेंज होता है with respect to distance, distance के सापेक्ष चेंज होता है। बच्चों ये जो कॉन्सेप्ट हम लोगों को मिल रहा है, यहां से एक फिजिकल क्वांटिटी मिलती है जिसे हम लोग कहते हैं Potential Gradient. इस वीडियो में हम लोग इसी पर फोकस करेंगे कि Potential Gradient होता क्या है और इसे हम लोग डिफाइन कैसे करते हैं। तो चलिए डिफाइन करते हैं Potential Gradient को। Potential Gradient, विभव प्रवणता। बच्चों एक चीज इसके डिफाइन करने से पहले जानना बहुत ही जरूरी है कि अगर कोई स्केलर क्वांटिटी है, आप जानते ही हो कि पोटेंशियल एक स्केलर क्वांटिटी है, किसी स्केलर क्वांटिटी का अगर हम ग्रेडियंट कैलकुलेट करें, प्रवणता कैलकुलेट करें, तो हमेशा वेक्टर आता है। किसी स्केलर क्वांटिटी की प्रवणता, किसी स्केलर क्वांटिटी का ग्रेडियंट एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, यानी कि जो Potential Gradient होगा ये कैसी क्वांटिटी होगी, ये एक वेक्टर फिजिकल क्वांटिटी होगी। इसको डिफाइन कैसे किया जाए, इसको डिफाइन चलो इसी फिगर से करते हैं। Change in Electric Potential, Electric Potential की वैल्यू में चेंज हो रहा है, किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है, डिस्टेंस के रिस्पेक्ट में हो रहा है, ये तो हम आप जानते ही हैं या अभी समझे इस चीज को। तो इसी से चलिए डिफाइन किया जाए। कैसे डिफाइन करेंगे, rate of change of Electric Potential, Electric Potential की वैल्यू में चेंज किसके रिस्पेक्ट में, with respect to distance. Rate of change of Electric Potential with respect to distance is called Potential Gradient. दूरी के सापेक्ष विभव के मान में परिवर्तन के दर को विभव प्रवणता कहते हैं। Rate of change of Electric Potential, क्योंकि Electric Potential चेंज हो रहा है तो किस रेट से चेंज हो रहा है, किस दर से चेंज हो रहा है, ठीक। तो बोलेंगे क्या, rate of change of Electric Potential किसके रिस्पेक्ट में, with respect to distance is called Potential Gradient, या आप हिंदी में डिफाइन कर सकते हो दूरी के सापेक्ष विभव के मान में परिवर्तन के दर को विभव प्रवणता कहते हैं। प्यारे बच्चों, अगर आपने डिफिनीशन समझ लिया है, बहुत ही आसान सा है, उम्मीद है आपको समझ में ही आया होगा, तो आप इसका फार्मूला भी बना सकते हो कि Potential Gradient is equal to del V by del X, ठीक। अगर आप ये भी जानते हो कि जो डेल्टा एक्स है इसकी वैल्यू बहुत कम हो, टेंड्स टू जीरो हो, इसकी वैल्यू जीरो की तरफ अग्रसर हो रही हो, तो जब हम लिमिट लेते हैं तो यही physical quantity d by d x को भी रिप्रेजेंट करती है, यानी कि इसको डिफरेंशिएशन फॉर्म में हम लिख सकते हैं d v by d x. ये हो गया इसका फार्मूला। तो जब फार्मूला मिल गया, आप पहले से जानते हो कि ये जो फिजिकल क्वांटिटी है ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, gradient always a vector quantity, तो Potential Gradient भी एक वेक्टर क्वांटिटी होगा। इसका यूनिट क्या होगा, तो आप देखो वोल्ट बाय डिस्टेंस लिखा है ना, पोटेंशियल बाय डिस्टेंस। पोटेंशियल को हम लोग मेजर करते हैं वोल्ट में और डिस्टेंस का मेजरमेंट होता है मीटर में। तो यहां पर जो आपको Potential Gradient का यूनिट मिलेगा वो मिलेगा वोल्ट पर मीटर।
प्यारे बच्चों, हमको उम्मीद है कि इतनी बातें आपको समझ में आई होंगी। अच्छा, जब आप Electric Potential डिस्कस कर रहे हो तो उससे पहले हम लोगों ने ये बहुत ही अच्छे ढंग से समझा था, पढ़ा था, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी हैंडल किए थे कि इलेक्ट्रिक फील्ड नाम की भी एक फिजिकल क्वांटिटी होती है जो डिस्टेंस पर डिपेंड करती है। उसे हम लोग किस फार्मूले से रिप्रेजेंट करते थे? उसका फार्मूला भी इसी के जैसा आता था, equal to one by four pi epsilon zero epsilon naught Q by लेकिन आर स्क्वायर होता था। यानी कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी थी वह भी डिस्टेंस पर डिपेंड करती है, उसमें भी डिस्टेंस के रिस्पेक्ट में वेरिएशन आता है, लेकिन ये जो वेरिएशन होता है वो स्क्वायर के रेसिप्रोकल है, यहाँ पर स्क्वायर के रेसिप्रोकल नहीं है, केवल डिस्टेंस के ही रेसिप्रोकल है। ठीक, तो अगर हम आपसे ये कहें कि जरा इस पर विचार करिए कि जैसे जैसे हम लोगों ने डिस्टेंस चेंज किया है सोर्स चार्ज से पॉइंट ए का, पॉइंट बी का, पॉइंट सी का, तो Electric Potential की वैल्यू चेंज हुई है क्योंकि डिस्टेंस चेंज हुआ है। क्या इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू नहीं चेंज होगी? वो भी तो चेंज होगी। अलग-अलग पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू भी, इलेक्ट्रिक फील्ड की इंटेंसिटी की वैल्यू भी अलग-अलग ही होगी, वो कांस्टेंट नहीं होगी। यानी कि पोटेंशियल भी वेरी कर रहा है with respect to distance, field की इंटेंसिटी भी वेरी कर रही है विद रिस्पेक्ट टू डिस्टेंस, दोनों with respect to distance variation show कर रहे हैं। तो क्या पोटेंशियल का कोई रिलेशनशिप इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ हो सकता है? क्योंकि दोनों का बेस सेम है, दोनों में वेरिएशन ड्यू टू डिस्टेंस ही आ रहा है, बस एक में स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, एक में स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल नहीं है, लेकिन वेरिएशन तो डिस्टेंस के रिस्पेक्ट में हो रहा है। तो दोनों का सोर्स, दोनों का रीजन, दोनों का कारण सेम है वेरिएशन का, तो दोनों में आपस में भी तो कोई कोरिलेशन होना चाहिए, कोई समानता होनी चाहिए, कोई संबंध होना चाहिए। इस संबंध को चलो हम लोग फाइंड आउट करते हैं कि क्या पोटेंशियल के वेरिएशन में और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में कोई रिलेशन आ सकता है, अगर आ सकता है तो वो कैसा होगा। ठीक है, तो चलते हैं, हमेशा की तरह एक सोर्स चार्ज बनाते हैं, पॉइंट चार्ज होता है। इससे आर डिस्टेंस पर मेरे पास एक पॉइंट है ए, जहां पर हम लोगों ने एक चार्ज रखा है, टेस्ट चार्ज, जिसके बारे में आप जानते हो, कई बार हर वीडियो में लगभग आता रहता है। नन्हा सा होता है, इतना नन्हा होता है, इतना छोटा होता है कि इसका इलेक्ट्रिक फील्ड सोर्स चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड को इन्फ्लुएंस नहीं करता है, पॉजिटिव बाय नेचर होता है। खैर, ये सारी चीजें आपको पहले से पता है। तो ये जो टेस्ट चार्ज आपने रखा है, सोर्स चार्ज के कारण इसके ऊपर फोर्स लगेगा, ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव पॉजिटिव को रिपेल करेगा, जिस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा वही इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होगा, यानी कि इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ये होगा और इसी इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में टेस्ट चार्ज पर फोर्स भी लगेगा, दोनों सेम ही डायरेक्शन में होते हैं। अगर पॉजिटिव चार्ज है तो, नेगेटिव चार्ज है तो अपोजिट भी हो जाता है, ये सब आप जानते हो। खैर, अगर हम इस टेस्ट चार्ज Q0 को, Q naught को A से रिप्लेस करके, डिस्प्लेस करके B पर ले आए, जिसका डिस्टेंस है dr, अब ये चार्ज यहां से यहां आ गया, तो इसके डिस्प्लेसमेंट में, इसको A से B तक ले जाने में, इसको A से B तक कैरी करने में आपको वर्क डन करना होगा। कितना वर्क डन होगा किसमें, Q0 को A से B तक रिप्लेस करने में आप कितना वर्क करोगे। तो बच्चों वर्क का फार्मूला कैलकुलेट करना बड़ा आसान होगा। अब चूंकि आपने डिस्प्लेसमेंट छोटा सा किया है तो निश्चित है जो वर्क डन होगा उसका भी अमाउंट छोटा ही होगा, और आप जानते हो कि छोटे अमाउंट को हम डी या डेल्टा से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ए से बी तक Q0 को लाने में जो वर्क डन होगा उसकी वैल्यू कितनी होगी, work done in bringing Q naught from A to B, मतलब ए से बी तक Q0 को लाने में किया गया कार्य। चलिए कार्य कैलकुलेट करते हैं, वर्क कैलकुलेट करते हैं। तो आपके पास फार्मूला वर्क का होता है W equal to F S cos theta, ठीक है। तो dW हो जाएगा क्योंकि आपने डिस्प्लेसमेंट ही कम किया है, फोर्स हो जाएगा, यस हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट आपने कर रखा है dr, cos theta. जरा विचार करो एंगल पर, तो एंगल कितना होगा, फोर्स आप देख रहे हो बी से ए के डायरेक्शन में लग रहा है और आपने डिस्प्लेसमेंट किया है ए से बी, यानी कि डिस्प्लेसमेंट और फोर्स एक दूसरे के अपोजिट हैं। फोर्स लग रहा है इस डायरेक्शन में, डिस्प्लेसमेंट इस डायरेक्शन में, तो दोनों के बीच में जो एंगल है वो एंगल हो जाएगा 180 डिग्री। कॉस 180 की वैल्यू माइनस वन होती है, यानी कि हो जाएगा एफ इंटू डी आर। आप फोर्स और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच का रिलेशन भी जानते हो, आपने पढ़ रखा होगा कि E electric field intensity is equal to force by Q naught, therefore force is equal to E into Q naught.
जरा वैल्यू पुट करो, E Q naught D R, Q zero को ट्रांसफर करो, D W by Q naught is equal to minus E D R. Work done by source, work done by charge की वैल्यू जो होती है उसके रेशियो को हम लोग पोटेंशियल कहते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस कहेंगे यहां पर। क्यों पोटेंशियल डिफरेंस कहेंगे? क्योंकि ये जो दोनों पॉइंट है ए और बी वो फील्ड के अंदर हैं, और जब हम फील्ड के अंदर डिस्प्लेसमेंट करते हैं तो वहां पर हमको पोटेंशियल डिफरेंस मिलता है, और जब हम इनफाइनाइट से कैरी करते हैं तो हमको उस पॉइंट का पोटेंशियल मिलता है। ये हम लोग पिछले वीडियो में अच्छे ढंग से डिस्कस कर चुके हैं। तो हमारे पास हो गया वर्क डन बाय चार्ज, जिसको हम कहेंगे Electric Potential डिफरेंस। लिखेंगे D V E D R, D R को आप ट्रांसफर करो तो हो जाएगा E equal to minus D V by D R. अगर बच्चों आप ध्यान से देखो तो D V by D R, D V by D R, R distance है, ये Potential Gradient हो गया, यानी कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है और Potential Gradient उसके बीच में हमको एक रिलेशन मिल गया, उसके बीच में हमको एक संबंध मिल गया, एक फार्मूला मिल गया जो एक कोरिलेट करता है, जो ये संबंध बता रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल डिफरेंस कैसे आपस में रिलेट होते हैं, कैसे आपस में संबंधित होते हैं। ठीक, क्या रिलेशन मिला बच्चों? इलेक्ट्रिक फील्ड इक्वल है किसके? Potential Gradient के निगेटिव वैल्यू के। विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड की जो इंटेंसिटी होती है, वो Potential Gradient के, क्योंकि dV by D R, dV by D X, D X means distance, वहां पर डिस्टेंस आपने डी आर रखा है, R dV by D R electric potential gradient को रिप्रेजेंट कर रहा है, इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड Potential Gradient के निगेटिव वैल्यू के इक्वल होता है। ये हमको रिलेशन मिल गया delta V, value of change of potential and electric field के बीच में, और रिलेशन क्या मिला है कि electric field is equal to negative value of electric potential gradient या Potential Gradient, यानी कि विभव प्रवणता का निगेटिव मान, विभव प्रवणता का ऋणात्मक मान वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के इक्वल होता है। तो बच्चों ये रिलेशन हो गया किसके किसके बीच में, इलेक्ट्रिक फील्ड और Potential Gradient के बीच में। तो ये जो टॉपिक हम लोगों ने पढ़ा उसकी हेडिंग क्या है, relation between, Between electric field and potential gradient. और क्या रिलेशन मिला? रिलेशन ये मिला कि electric field is equal to negative of potential gradient, विभव प्रवणता के ऋणात्मक मान, विभव प्रवणता का ऋणात्मक मान इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी के इक्वल होता है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बराबर होता है। देखो बड़ा मजेदार सा चीज मिला। इलेक्ट्रिक फील्ड जो है बच्चों वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, पोटेंशियल जो थी वो एक स्केलर क्वांटिटी थी, लेकिन पोटेंशियल का ग्रेडियंट जब निकाले तो वहां से हमको एक वेक्टर क्वांटिटी मिल गई, यानी कि पोटेंशियल नहीं बल्कि Potential Gradient जो होता है वो इलेक्ट्रिक फील्ड को कोरिलेट करता है। ठीक है, इस फार्मूले को आप थ्री डी में भी लिख सकते हो। कैसे थ्री डायमेंशनल में लिखोगे? अगर इलेक्ट्रिक फील्ड चूंकि वेक्टर क्वांटिटी है तो आप रिप्रेजेंट कर सकते हो E X I cap, E Y J cap, E Z K cap, जहां पर E X, E Y, E Z, X, Y और जेड एक्सिस के डायरेक्शन में ई वेक्टर का कंपोनेंट है। तो आप इसकी वैल्यू कैसे निकालोगे? E X equal to minus D V by D X, E Y equal to minus D V by D Y और E Z is equal to minus D V by D Z. ये बच्चों हो गया कंपोनेंट इलेक्ट्रिक फील्ड का। ठीक है, अब मान लेते हैं आपसे कभी कोई क्वेश्चन पूछ ले कि एक प्लेट है, प्लस क्यू चार्ज है, दूसरा प्लेट माइनस क्यू चार्ज है, इस पर Electric Potential है लेट we one, इसका Electric Potential है we to. ठीक, तो इनके बीच में जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा उसकी वैल्यू कितनी होगी? तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या आएगी? Delta V by delta R means E equal to V one minus V two by distance, अगर दोनों प्लेट के बीच का डी है तो डी हो जाएगा, E equal to V one minus V two, इससे डिफरेंस मिल जाएगा, divided by distance between plates, distance between these plates. ठीक है, तो इस फार्मूले से आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल सकते हो। ये भी आपको इलेक्ट्रिक फील्ड दे रहा है, ये आपको इलेक्ट्रिक फील्ड के डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट दे रहे हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। फार्मूला देखा कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो Potential Gradient के निगेटिव वैल्यू के इक्वल होता है। और क्वेश्चन जरा लगाते हैं, एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम टेक करते हैं जिसमें आपको पोटेंशियल गिवन होगा और उस पोटेंशियल के हेल्प से आपको electric field intensity vector form में कैलकुलेट करनी होगी। आपके पास एक इक्वेशन फॉर्म में पोटेंशियल गिवन है v equal to six x y minus y plus two y z. कोई पॉइंट है वन वन जीरो, इस पर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड का वेक्टर फॉर्म कैलकुलेट करना है। आपसे यहां पूछ सकता है उसका कंपोनेंट फॉर्म। कंपोनेंट फॉर्म का मतलब ई एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करो, ई वाई की वैल्यू कैलकुलेट करो, ई जेड की वैल्यू कैलकुलेट करो। चलिए वेक्टर फॉर्म कंपोनेंट फॉर्म दोनों देखते हैं। तो अभी आपने फार्मूला देखा कि जो ई है वो इक्वल टू होता है dv by D R. अगर आप x कंपोनेंट कैलकुलेट करेंगे तो dv by D x हो जाएगा, y कंपोनेंट कैलकुलेट करेंगे तो dv by D y हो जाएगा और z कंपोनेंट कैलकुलेट करेंगे तो dv by D z हो जाएगा माइनस साइन के साथ। अब बच्चों अगर कोई इक्वेशन x y z तीनों पर डिपेंड करता हो तो उसका डिफरेंशिएशन हम नहीं कर सकते, हाँ उसका पार्शियल डिफरेंशिएशन कर सकते हैं। अब डिफरेंशिएशन, पार्शियल डिफरेंशिएशन कब करेंगे? अगर कोई फिजिकल क्वांटिटी किसी एक वेरिएबल पर डिपेंड करती है तब आप उसका डिफरेंशिएशन कर दो with respect to that variable, ठीक। लेकिन अगर मोर देन वन है तो आप उसे आप पार्शियली डिफरेंशिएट करोगे, लेकिन पार्शियल डिफरेंशिएशन करते समय जिसके रिस्पेक्ट में आप डिफरेंशिएशन करते हो उसके अतिरिक्त जितने भी वेरिएबल होते हैं वो कांस्टेंट होते हैं। मतलब मेरे कहने का यह है कि अगर आप पार्शियली डिफरेंशिएट करते हो, और करना ही होगा यहां पर with respect to x, E x को फाइंड आउट करने के लिए, तो आप x को वेरिएबल मानोगे लेकिन y और z यहां पर कांस्टेंट हो जाएगा। ऐसे y कंपोनेंट जब निकालेंगे तो y वेरिएबल होगा, z और x कांस्टेंट हो जाएगा, ऐसे ई जेड कैलकुलेट कर लेंगे। और जब कंपोनेंट कैलकुलेट कर लेंगे तो हम लोग वेक्टर कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ई एक्स कैलकुलेट कर रहे हैं minus del by del x, यानी कि पार्शियली डिफरेंशिएशन, v की वैल्यू है six x y minus y plus two y z. चलिए x को आप वेरी कराइए लेकिन y और z को कांस्टेंट की तरह ट्रीट करिए, तो y सिक्स एक्स वाई में सिक्स और y दोनों कांस्टेंट हो जाएगा, जो डिफरेंशिएशन साइन के बाहर आएगा, नॉर्मली जैसे डिफरेंशिएशन करते हैं, और x का x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करेंगे तो वन आएगा, यानी कि हो जाएगा सिक्स वाई।
Y constant हो गया, प्योर कांस्टेंट हो गया, इसमें x नहीं है तो जीरो हो गया, ये भी प्योर कांस्टेंट हो गया, इसमें x नहीं है तो ये भी जीरो हो गया। इसका मतलब ई एक्स कंपोनेंट हो गया माइनस सिक्स वाई, लेकिन इसकी वैल्यू आपको एक पॉइंट पर कैलकुलेट करनी है वन वन जीरो पर, तो E x at point one one zero is equal to, इसका मतलब x के जगह पर आप वन रखोगे, y के जगह पर वन रखोगे, z के जगह पर जीरो रखोगे, तो वैल्यू पुट करो six into one minus six हो गया। ई वाई कैलकुलेट करो इसी तरह से, partial differentiation of v with respect to y हो जाएगा। अब हम x और z को कांस्टेंट करेंगे तो x constant हो जाएगा, सिक्स वाई, x constant है तो सिक्स एक्स आप बाहर रखोगे, जैसे डिफ्रेंसिएशन करते हैं y के y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंसिएशन करोगे तो वन होगा, इसका भी डिफ्रेंसिएशन करोगे तो वन आएगा माइनस वन, y का डिफ्रेंसिएशन करोगे टू जेड तो कांस्टेंट होगा, तो y का डिफ्रेंसिएशन y के रिस्पेक्ट में वन आपको मिलेगा टू जेड। करना डिफ्रेंसिएशन ही है, लेकिन एक वेरिएबल को हम लोग डिफ्रेंसिएशन कराते हैं और दूसरे तीसरे को हम कांस्टेंट करते हैं। ठीक, किस पॉइंट पर कैलकुलेट करना था, वन वन जीरो पर, तो ई वाई इक्वल टू हो जाएगा वन वन जीरो, एक्स के जगह पर आप रखोगे वन तो सिक्स वन जा हो जाएगा सिक्स माइनस वन, जेड के जगह पर रखना है जीरो तो जीरो होगा, यानी कि आएगा minus five Y component. Z component minus partial differentiation of potential with respect to Z. अब आप जेड को वेरिएबल करोगे, वाई और एक्स कांस्टेंट होगा, तो वाई और एक्स कांस्टेंट हो गया तो ये प्योर कांस्टेंट हो गया, इसका डिफरेंशिएशन जीरो। वाई भी कांस्टेंट लेकर के चलेंगे क्योंकि हम जेड के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफरेंशिएशन कर रहे हैं तो ये भी जीरो हो जाएगा। जेड का आप डिफरेंशिएशन करोगे वन, टू वाई कांस्टेंट है तो इसका पार्शियली डिफरेंशिएशन हो जाएगा two y, E Z at point one one zero हो जाएगा माइनस टू इंटू वाई की जगह पर आप वन रखोगे तो माइनस टू मिलेगा। तो अगर आपसे कहीं किसी क्वेश्चन में पूछ ले कंपोनेंट ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, तो एक्स कंपोनेंट हो जाएगा किसी पॉइंट पर माइनस सिक्स, वाई कंपोनेंट हो जाएगा माइनस फाइव और जेड कंपोनेंट हो जाएगा माइनस टू। तो वेक्टर क्या होगा, ई वेक्टर, आप जानते हो वेक्टर को लिखना E X I cap, E Y J cap और E Z K cap. X की वैल्यू आ चुकी है माइनस सिक्स आई कैप हो जाएगा, वाई की वैल्यू आई है माइनस फाइव जे कैप और जेड की वैल्यू आई है माइनस टू के कैप। आप माइनस कॉमन कर सकते हो और भी कोई नंबर कॉमन होगा कॉमन करेंगे, वो तो कॉमन सी चीजें हैं।
five J cap plus two K cap. अगर यूनिट गिवन होगा तो इसका यूनिट लिखिएगा वोल्ट पर मीटर। मान लो यूनिट भी हम लिख दे रहे हैं वोल्ट, और डिस्टेंस का यूनिट मीटर लिख दे रहे हैं, तो इसका यूनिट हो जाएगा वोल्ट पर मीटर। अब अगर यही क्वेश्चन रहे, ठीक है, और आपसे कह दे कि उसी पॉइंट वन वन जीरो पर, इसी पॉइंट पर कोई चार्ज रख दिया जाए, क्यू, मान लो दो माइक्रोकूलाम्ब का चार्ज रख दिया जाए, तो फोर्स कितना होगा, इस चार्ज पर फोर्स कितना लगेगा? क्योंकि आप जानते हो इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स भी तो लगाता है, तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ रहा है तो हो सकता है उसी पॉइंट पर आपसे फोर्स पूछ ले। तो फोर्स का कैलकुलेशन आप कैसे करोगे? बहुत ही आसान हो जाएगा। आप पढ़ चुके हो कि F equal to E into Q, तो F vector हो जाएगा E vector into Q। E vector की वैल्यू आप कैलकुलेट कर चुके हो, minus six I cap plus five J cap plus two K cap, और चार्ज की वैल्यू है two micro, two into ten to the power minus six. Simple multiplication कर लीजिए, minus twelve into ten to the power minus six I cap plus, ये माइनस बाहर था तो एफ वेक्टर इक्वल टू हो जाएगा minus twelve I cap plus ten J cap plus four K cap into ten to the power minus six newton. इतने न्यूटन का फोर्स लगेगा वेक्टर फॉर्म में। अगर आपको मैग्नीट्यूड निकालना है इसका, तो जैसे वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालते हैं वैसे आप मैग्नीट्यूड भी निकाल सकते हो। कंपोनेंट का स्क्वायर करके ऐड करके स्क्वायर रूट निकाल लेंगे, फोर्स का मैग्नीट्यूड भी मिल जाएगा। तो मैक्सिमम यहां तक आपसे बच्चों पूछ सकता है, v की वैल्यू गिवन होगा, पॉइंट गिवन होगा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का या तो कंपोनेंट पूछेगा, या तो इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर पूछेगा, या तो फोर्स पूछ लेगा। ठीक, अगर मैग्नीट्यूड निकालोगे तो मैग्नीट्यूड निकालना भी सीख लो इसी समय। Under root twelve into ten to the power minus sixteen का स्क्वायर करेंगे, माइनस सिक्स का स्क्वायर, माइनस का स्क्वायर करेंगे प्लस हो जाएगा, इसलिए माइनस लिख नहीं रहे हैं। Ten into ten to the power minus six का स्क्वायर करेंगे, Plus four into ten to the power minus six का स्क्वायर करेंगे और सबको सॉल्व कर लेंगे। इस तरह से मैग्नीट्यूड भी मिल जाएगा, जिसका कैलकुलेशन आप कर सकते हो और कर भी लेना। ठीक, तो प्यारे बच्चों, हम लोग इस वीडियो में ये पढ़े हैं कि ग्रेडियंट आखिर क्या होता है, और ये भी पढ़ना, अ, सीखे हैं, अ, कि किसी स्केलर क्वांटिटी का अगर आप ग्रेडियंट कैलकुलेट करते हो तो वेक्टर मिलता है, और ई वेक्टर जो होता है वो minus D V by D R के इक्वल होता है, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड Potential Gradient के निगेटिव वैल्यू के इक्वल होता है। अब बच्चों, ये जो फार्मूला आया हुआ था ये तो आप समझ गए होंगे। फार्मूले पर एक बार फिर से वापस चलते हैं। फार्मूला जो आपको मिला था वो कुछ निगेटिव साइन को लेकर के मिला था, minus D V by D R. ये निगेटिव साइन का भी जरा इंपॉर्टेंट रोल है, इसको समझा जाए कि यहां पर निगेटिव साइन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। तो बच्चों, यहां पर निगेटिव साइन ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में अगर आप मूव करोगे तो Electric Potential डिक्रीज होगा। फिर से सुनिएगा, निगेटिव साइन इस फार्मूले में आपको क्या रिप्रेजेंट करा रहा है, आपको क्या शो कर रहा है कि जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है अगर हम उस डायरेक्शन में मूव करें तो पोटेंशियल की वैल्यू डिक्रीज होगी। फिगर वाइज समझा जाए, चार्ज, इलेक्ट्रिक फील्ड जानने के लिए आप टेस्ट चार्ज रखोगे, टेस्ट चार्ज पर जिस भी डायरेक्शन में फोर्स लगेगा वही इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होगा। तो आप जिस डायरेक्शन में मूव कर रहे हो इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में, आप इस डायरेक्शन में मूव करोगे तो जैसे जैसे आगे बढ़ोगे Electric Potential की वैल्यू डिक्रीज होगी। यही इस माइनस साइन का सिग्निफिकेंस है। बच्चों, यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड के आपके पास दो फार्मूले हो गए हैं। एक फार्मूला आया था एफ बाई क्यू जीरो से और एक फार्मूला मिला है del V by del R से या D V by D R से विद माइनस साइन, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी के दो यूनिट मिल जाएंगे आपको। ठीक, दो यूनिट। अगर आप पुराने पढ़े हुए फार्मूले से कैलकुलेट करते हो तो आपके पास जो यूनिट आता है वो न्यूटन पर कूलाम्ब आता है, जिसका आपने बहुत यूज किया है। अब एक दूसरा यूनिट अब हम लोग यूज कर सकते हैं, वोल्ट पर मीटर। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के दो यूनिट मिले, न्यूटन पर कूलाम और वोल्ट पर मीटर। प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप इलेक्ट्रिक फील्ड और Electric Potential डिफरेंस के बीच में जो रिलेशन मिला है वो आप बेटर ढंग से समझ गए होंगे। अगले वीडियो में हम लोग कुछ और नई चीजें पढ़ते हैं पोटेंशियल के रिस्पेक्ट में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Bye bye.